खिब्ले के तरब पेशाब करना कैसा है और खास्त और है गार मुसलिमों कर घर जाना होता है वहापन नहीं कि पेशाब यहांने के लिए क्विश्चने होता है और वहांपर बाथरूम में कर गये तो फिर खड़े रएकर ही करना पड़ता है फ्याइने स्वार में कि क्षिब्ले रुख होकर पेषाब करना कैसा है जब क्यों कपनी वह घ्र करना पड़ता है तो और से दोनों को जौहभ support पहला हम लेकिन ये- खुब्ले में ये खुब्ले में ये जब आप खुले में कर रहे हैं और नभी एकरम सब्सक्राइब अक्सर खुले में करते थे वहां उनके आज टॉलेट नहीं थे बंद सिस्टम ही नहीं था टॉलेट दूर जाते थे और सहावियत भी जाती थे पुरा वाकिया पता है पड़े कि आज जब नाजरी अज़रत उम ने क्या क्या है उमातल मुमीन टॉलेट करी भार जाया करती थी पुरा वाकिया आपको बताऊंगा उनके बैतुलखला गरों में नहीं होते थे दूर जाना पड़ता था जंगल में जाना जैसे आजकल भी खेट वगर हैं आप देखते हो पैसे नहीं तो कहां से लाइं तो दूर जाते थे कुछ-कुछ सहाबा के ऐसे थे कि उसको कपड़ा था कुछ सामान होता दाल जिया था कुछ-कुछ थे जिनके चट भी हुआ करता है वदा ऐसे भी टॉलेटरी में चट भी नहीं होती तो को इंसान रिवादत में आता रहे थे दूसरे ने देख लिया तो ऐ और ऐसे हमाम था कि यहां था कबड़ा थ создे और वह से सी चाहबा का आधा रहते वृटकि क्यों ना आधाथ है हुर्साब करीब नहान एंग नह रहे थे हमाम यह थे पप्लिक हे नहान बाटता थे अपने यह यहonगोइच सब्चसरा उन स्कॉछ-क्यरा लेकिन देखा गया अब अब रजयन फर्माते हैं अब ताहरत करके उठे तो आपका वो खिबले के तरफ लेकिन यह वो ताहरत खाना था जो बंद ताहरत खाने हैं तो उसके अंदर कहीं भी मूड़ा हो कोई मसला नीधा को फोले में तो Gir और डूने करें बंद ताहरत खानुमिए एच्ची बात जरूरी नहीं है लेकिन धीबात और दोर नहीं कर सकते नहीं कर सवाल यह था कि कई जगा तौालेट्स नहीं होता है समझे ना मतलब पेशाप के लिए पेशाप खाने अलग होते हैं जिसमें लोग अब हम बसे एक नमबर और दो नमबर बैटके या फिर जैंड के टौलेट होंगे तो खड़ रहे के रिपेशाप कर रहता और लेडिस के होते हैं यह तीन पेखाने होते हैं और 8-10 यूरिनल्स मतलब वो पॉट लगी वे होते हैं अब होता क्या कि अगर आप पेखाने के लाइन में लगो तो मिनटों खड़ रहना पड़ता और आपको आयवा है पेशाप हलाइड भी है और सारे मसायले और पेशाप को आप रोक लेते हैं तो लेवल बढ़के ब्लेड में चला जाता जिसके नतीजे में आप अब यूसी हो जाते गाली निकलती हुँसे इसलिए जितने लोगों पेशाप का प्रावलम होता है तो गाली बहुत देता है अब बुड़े होका पेशाप जली नहीं होता ना तो आप फश्रेकर की मजबूरी में खड़ रहकर पेशाप की आजासा मजबूरी में खड़ रहकर पानी पिया जासे लहाजना वहां कि यूरे बड़कुंट utan लोग मसला होता है पानी ने कहां दालने के लिए तो इक अलग मसला है उसके लिए अप तयारी करें और यह मसला आपको आप मजदिद से करता है यह पाइन दालना पड़ता है उन्योकर पानी होता है नियुक्त के चले साथ यह प्रॉलम है यह देख वगरा बहुत आरा महां तो मामला यह है कि कहीं भी शूरो जाओ और जगह ताहरत आने चब्न निफिते आप खुलना और वस काम शुरूगर देना लेकिन वहां अभी निगें गज हैंग पानी तो पाणी तो कहीं भी नहीं देंगें तो बहुत देती एक इंसान को और घुष कंबल करें तो लेहाद आप वह चीजे देख लेगे खड़े वगरा डेले कैसे उसकर देखे तो हमारे पास अगर ऐसी की कमपनी या मजबूर है तो मजबूरन पैशा आप खड़ रहे के कर सकते हैं मजबूरन पानी भी आप खड़ रहे के पी सकते जब आपके पास सहुलत ना हो या फिर बैटने से कभी ऐसा भी हो सकता बैट करने से ताहरा तूट जाएंगी आप और खड़ रहे के सही होते है जैसा कि आप एक टौलेट में गए इतना गंद्ध टौलेट के अगर हमां लोगों ने बाहर कर दी हमारे पास यह सब चीज आम है मैं आपको बता रहा हूं धाबों पर आप जाएंगे रास्तों में टौलेट होते हैं एक्सप्रेस वे पर सिर्फ इंडिया में टौलेट होते हैं एक्सप्रेस वे उसके अलावा कोई भी स्टेट हाईवे नैशनल रहता है क्योंकि इतने जल्दी आई अंदर भी लोग मालूं पानी नहीं बाहर भी नहीं है लोग बाहर तक कर देते भाई यह आपने देखा नहीं अगर सफर नहीं करते तो आपको नहीं मनुत हैं तो अज़्किन होता बैटकी पीना मुस्तायबर सुद्नत हैं लेकिन ना क्या करेंगे रेंच शूट सकती तो बैट के नहीं सकते हैं तो यह मजबूरीयें वाली सिच्विशन में खड़ रहे के पीवी सकते हैं और पेशाप कभी हाले और कभी यह होता है कि बैट कर पेशाप बीमारी में भी आप नहीं कर से जिससे तारा तूड जाती हैं कुछ होता है कि बैट गए पेशाप हो जाता है खड़ रहते ही धर निकलता है तो बैटके फिर था निकलना चाहते है किसी कोई प्रॉब्लम ही होता है कि बैट के नहीं होता है, खड़ रहे कर ही होता है, तो फिर ऐसे सेंस में क्या करेंगे, समझ रहा आप, यह आपकी बीमारी वाली मजबूरिये आप खड़ रहे करें, फिर तहार देने को बैट जाए, बहर रहाल यह सिच्वेशनल और शरीयत इंसान को बहुत सहुलत देती है, ताकि अपनी इबादतों को दिल जोई से और तमाम शरायत को पूरी करते बराएं